नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। KK Pathak ने नियोजित शिक्षकों को दिया ultimatum. सरकारी अस्पतालों में QR code scan करते ही लगेगा नंबर। रेलवे भर्ती बोर्ड ने भर्ती के लिए जारी किया वार्षिक कैलेंडर। पटना के जेपी गंगा पथ पर नहीं लगेगा Toll tax. Virat Kohli के फैंस को मिल सकती है खुशखबरी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में IAS-IPS के बाद BDO का हुआ तबादला। Bihar में नई सरकार के गठन के बाद तबादले का दौर जारी है। IAS-IPS के बाद BDO का तबादला हुआ है। बताया जाता है कि आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर ऐसा किया जा रहा है। ग्रामीण विकास पदाधिकारियों का ट्रांसफर हुआ है। ग्रामीण विकास विभाग ने इसको लेकर सूचना भी जारी की है। इसके अनुसार ग्यारह BDO का तबादला किया गया है। ग्यारह सहायक परियोजना पदाधिकारी प्रखंडों में BDO के पद पर ट्रांसफर किया गया है। इसमें नरकटियागंज के BDO सतीश कुमार को इस्लामपुर भेज दिया गया है। वहीं बरसोई की प्रियंका को चेनारी का BDO बनाया गया है। पीरपैंती के चंदन कुमार चक्रवर्ती को खेरा ट्रांसफर किया गया है। KK Pathak ने नियोजित शिक्षकों को दिया ultimatum. शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव ने नियोजित शिक्षकों को ultimatum दिया है। यदि नियोजित शिक्षक तीन बार सक्षमता परीक्षा में फेल हो जाते हैं तो उनकी नौकरी चली जाएगी। हालांकि नियोजित शिक्षकों को चार मौके मिलेंगे, इसमें से तीन परीक्षा में शामिल होना जरूरी होगा। आपको बता दें कि इसको लेकर एक फरवरी को कमेटी का गठन हुआ था। इसका अध्यक्ष KK Pathak को बनाया गया था। परीक्षा में शामिल नहीं होने वाले या फेल होने वाले की रिपोर्ट कमेटी राज्य सरकार को सौंपेगी। परीक्षाओं का हिस्सा बनने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। यह परीक्षा 26 फरवरी से 13 मार्च तक होगी। वहीं मार्च के अंतिम सप्ताह में रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। Patna-Gaya-Bodhgaya National Highway को जोड़ने वाली four-lane सड़क जल्द होगी तैयार। Patna-Gaya-Bodhgaya National Highway को जोड़ने वाली पटना बाईपास से नुथुपुर तक बनने वाली four-lane सड़क जल्द तैयार हो जाएगी। इसके निर्माण कार्य इसी महीने से शुरू हो जाएंगे। तीन दशमलव नौ किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण शुरू होने जा रहा है। यह चार सौ अठासी करोड़ चौबीस लाख की लागत से बनकर तैयार होगा। यह सड़क पटना बाईपास से पश्चिम की तरफ नुथुपुर हाईवे जंक्शन पर जाएगी। यह नुथुपुर नारायण चक में बन रहे नुथुपुर हाईवे जंक्शन तक जाएगी। इस four-lane सड़क के बन जाने से पटना न्यू बाईपास के दक्षिण की तरफ बसी करीब पांच लाख की आबादी को फायदा पहुंचेगा। लोगों को आवागमन में सुविधा होगी। सरकारी अस्पतालों में QR code scan करते ही लगेगा नंबर। सरकारी अस्पतालों में अब QR code scan करते ही नंबर लग जाएगा। इसके लिए लंबी लाइनों में लगने की जरूरत नहीं है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से QR code को जारी किया गया है, जिसे जिला अस्पताल के साथ सभी सरकारी अस्पतालों के लिए यह आदेश जारी किया गया है। मरीजों को लंबी लाइन में लगकर अपने नंबर का इंतजार नहीं करना होगा। QR code को स्कैन कर डॉक्टर से इलाज संभव हो जाएगा। इसके लिए लोगों का आभा आईडी बनाया जाएगा। इस आईडी से मोबाइल के जरिए कोड स्कैन करने के बाद ओटीपी मिल जाएंगे। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के तहत अस्पतालों में QR code लगाया गया है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने भर्ती के लिए जारी किया वार्षिक कैलेंडर। रेलवे भर्ती बोर्ड ने भर्ती के लिए वार्षिक कैलेंडर जारी कर दिया है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव की घोषणा के बाद रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा रेलवे में नियमित भर्तियों के लिए वार्षिक कैलेंडर जारी हुआ है। जनवरी से मार्च के बीच सहायक लोको पायलट की, अप्रैल से जून के बीच तकनीशियनों की, जुलाई से सितंबर के बीच एनटीपीसी जूनियर इंजीनियर तो वहीं पारा मेडिकल कैटेगरी के लिए अक्टूबर से दिसंबर के बीच परीक्षा होगी। यदि कोई एक प्रयास में सफल नहीं हो सका तो अधिक अवसर मिलेंगे। हर साल पात्र बनने वालों को समान अवसर मिलेगा। चयनित लोगों के लिए बेहतर करियर प्रगति का अवसर भी होगा। इंटर परीक्षा के दूसरे दिन भी कई परीक्षार्थी निष्कासित। इंटर की परीक्षा चल रही है, ऐसे में दूसरे दिन भी कई परीक्षार्थी निष्कासित हुए हैं। साथ ही कई मुन्ना भाई भी पकड़े गए हैं। तीसरे दिन 45 छात्र पकड़े गए, इनके खिलाफ एक्शन लिया गया है। वहीं सात लोग दूसरे के बदले एग्जाम दे रहे थे, इनके खिलाफ कार्रवाई हुई है। आपको बता दें कि परीक्षा के पहले और दूसरे दिन भी कई लोग कदाचार करते धराए थे। तीसरे दिन 45 परीक्षार्थियों को कदाचार में लिप्त पाया गया, इनके खिलाफ एक्शन भी हुआ है। कड़ी निगरानी में बिहार बोर्ड इंटर की परीक्षा ले रहा है। Darbhanga Jaynagar National Highway अब बनेगा four lane. Darbhanga Jaynagar national highway अब four lane बन जाएगा। Darbhanga Jaynagar National Highway पाँच सौ सत्ताईस बी को करीब तिरपन दशमलव सात छह किलोमीटर की लंबाई में four lane बनाया जाएगा। ऐसा होने के बाद सीमांचल के लोगों को Darbhanga एयरपोर्ट पर जाने में सुविधा होगी। लोगों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है। बरसात के मौसम में पानी जमा नहीं हो सके, इसका भी ध्यान रखा जाएगा। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने इसके लिए टेंडर जारी कर दिया है। संभावना जताई जा रही है कि अप्रैल के महीने में इसके लिए भी काम शुरू कर दिया जाएगा। वहीं जल्द ही ये काम पूरा हो जाएगा। बताया जाता है कि करीब पंद्रह साल से ये परियोजना अटकी हुई थी। पटना के जेपी गंगा पथ पर नहीं लगेगा Toll tax. पटना के लोगों के लिए अच्छी खबर है, जेपी गंगा पथ पर अब Toll tax नहीं लगेगा। दरअसल Toll tax नहीं वसूल करने से संबंधित प्रस्ताव को कैबिनेट में भेजा जाएगा। कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद Toll tax नहीं वसूलने पर मुहर लग जाएगी। विभाग ने इसके लिए तैयारी कर ली है। अब जल्द ही कैबिनेट में यह प्रस्ताव रखा जाएगा। जानकारी के अनुसार दीघा से दीदारगंज तक आवागमन के चालू होने के बाद दो जगहों पर Toll tax वसूलने की योजना बनाई गई थी। फिलहाल दीघा से दीदारगंज तक आवागमन चालू हो चुका है। यहाँ 20 किलोमीटर लंबे एक्सप्रेस वे का भी निर्माण हो रहा है। Bihar में दो हफ्ते में तीन शिक्षा मंत्री का हुआ बदलाव। Bihar में दो हफ्ते में तीन शिक्षा मंत्री का बदलाव हुआ है। मंत्रियों के बीच विभाग के बंटवारे के बाद Bihar में शिक्षा विभाग विजय कुमार चौधरी को दिया गया है। बीते दिनों में प्रोफेसर चंद्रशेखर को हटाकर आलोक कुमार को शिक्षा मंत्री बनाया गया था। इसके दूसरे दिन Bihar में सरकार बदल गई। वहीं अब विजय चौधरी नए शिक्षा मंत्री बने हैं। इन्हें जल संसाधन, संसदीय कार्य, भवन निर्माण, सूचना एवं जनसंपर्क विभाग भी दिया गया है। इसके अलावा शिक्षा विभाग भी इन्हीं के पास है। Bihar के खिलाड़ियों ने राष्ट्रीय खेल में जीता पदक। Bihar के खिलाड़ियों ने छत्तीसगढ़ में आयोजित राष्ट्रीय खेल में पदक जीत नाम रोशन किया है। रायपुर के बलबीर जुनेजा इंडोर स्टेडियम में चार दिवसीय सब जूनियर राष्ट्रीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता हो रही है। इसमें शेखपुरा के दो खिलाड़ियों ने पदक अपने नाम कर पूरे राज्य का मान बढ़ाया है। आज इस प्रतियोगिता का समापन होगा। इसमें करिश्मा कुमारी ने बालिका वर्ग अंडर 20 किलोग्राम में रजत पदक जीता है। बालक वर्ग अंडर 15 में रोहित मालाकार ने कांस्य जीता है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान सासाराम आएंगे राहुल गांधी। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान राहुल गांधी सासाराम आएंगे।
कांग्रेसी इसकी तैयारी में जुटे हुए हैं। दो दिन में राहुल गांधी का कार्यक्रम फाइनल हो जाएगा। यात्रा के रूट और ठहराव के लिए कांग्रेस के नेताओं ने जगह का जायजा भी लिया है। शहर के ग्रामीण स्थानों का भी नेताओं ने निरीक्षण किया है। यात्रा के ठहराव को लेकर चर्चा की गई है। एक दो दिनों में यात्रा की तारीखों की घोषणा कर दी जाएगी। साथ ही कार्यक्रम को अंतिम रूप दिया जाएगा। सासाराम में राहुल गांधी की यात्रा को लेकर कांग्रेस के नेताओं ने बैठक भी की है। यात्रा को लेकर तैयारी जारी है। भोजपुरी एक्टर Pawan Singh लड़ेंगे लोकसभा चुनाव। भोजपुरी के कलाकार Pawan Singh ने कहा है कि वो हर साल में लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। हालांकि उन्होंने अभी तक यह साफ नहीं किया है कि वो किस पार्टी से चुनाव लड़े, लेकिन उन्होंने चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। जिसके बाद राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई है। आपको बता दें कि भोजपुरी एक्टर और गायक होने के अलावा Pawan Singh भाजपा के नेता भी हैं। वो किस क्षेत्र से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे वे अभी तक तय नहीं हुआ है। मालूम हो कि इससे पहले भी खबर आई थी कि Pawan Singh चुनाव लड़ने वाले हैं। चर्चा होती है कि अभिनेता आरा की सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। सम्राट चौधरी को मिलेगा पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव का बंगला। पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव का बंगला अब उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी को मिलेगा। डिप्टी सीएम अब पांच देश रत्न वाले बंगले में रहेंगे। वहीं तेज प्रताप यादव को भी अपना बंगला खाली करना पड़ेगा। इनके अलावा स्पीकर को अब अपना आवास छोड़ना होगा। Bihar में सत्ता परिवर्तन के बाद आवास में भी परिवर्तन हो गया है। आपको बता दें कि दूसरे उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा को बंगला नुमा आवास दिया जाएगा। वहीं सरकार के सभी मंत्री को बंगला नुमा आवास आवंटित है। उनके आवास में बदलाव नहीं के बराबर होता है। नई सरकार बनने के बाद राजद कोटे के मंत्रियों को अपना आवास खाली करना होगा। महागठबंधन की सीट शेयरिंग को लेकर आया अपडेट। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कांग्रेस नेताओं के साथ बैठक की। इससे पहले प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने लालू प्रसाद यादव से राबड़ी आवास पर मुलाकात की थी। दोनों के बीच काफी देर तक बातचीत हुई। गठबंधन से जदयू के अलग हो जाने के बाद नए तरीके से सीटों का बंटवारा होगा। ऐसा माना जा रहा है कि Bihar में नए सिरे से विपक्षी दलों के बीच सीटों का बंटवारा किया जा रहा। कहा जा रहा है कि Bihar में कांग्रेस पंद्रह सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। इसे लेकर पटना से लेकर दिल्ली तक मंथन किया जा रहा। दिल्ली में कांग्रेस की बैठक में उन्नीस विधायक, चार एमएलसी और एक सांसद मौजूद थे। विराट कोहली के फैंस को मिल सकती है खुशखबरी। विराट कोहली के फैंस को बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। इंग्लैंड के खिलाफ हो रहे टेस्ट मैच से विराट कोहली ने अपना नाम वापस ले लिया है। इसमें निजी कारणों का हवाला दिया गया था। वहीं अब साउथ अफ्रीका के पूर्व कप्तान एबी डिविलियर्स ने बड़ा खुलासा कर दिया है। इनका कहना है कि विराट कोहली पूरी तरह से ठीक है और वो अपने फैमिली के साथ समय बिता रहे हैं। एबी ने बताया कि दोनों अपने फैंस को खुशखबरी दे सकते हैं। अनुष्का शर्मा अपने दूसरे बच्चे को जन्म देने वाली है। यही वजह है कि विराट अपने परिवार को पूरा समय दे रहे हैं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, कृतिका राज, आर के राणा, उमेश ऋषिदेव, चंदन कुमार, लक्ष्मी मेहता, नंद प्रभाकर, अमन कुमार, मोहम्मद साकिर हुसैन, छोटू राजा, सुभाष प्रसाद कुमार, कौशल सिंह, वेद प्रकाश सिंह, नौसाद रजा, गोनर शर्मा, सादुल्ला पलवी, रविशंकर। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में ठंड का असर कम हुआ है या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।
आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।